नमस्कार, khulasa में आपका स्वागत है। मैं आपके साथ अनुष्का सिन्हा। मोकामा में आरजेडी के प्रत्याशी बाहुबली अनंत सिंह के समर्थकों ने जीत के लिए हुंकार भरनी शुरू कर दी है। आज मोकामा में आरजेडी प्रत्याशी अनंत सिंह के समर्थकों ने चुनाव के लिए प्रधान चुनाव कार्यालय का ओपनिंग किया। मोकामा से निर्दलीय प्रत्याशी और अनंत सिंह की पत्नी नीलम देवी ने समर्थकों की भारी भीड़ के बीच फीता काटकर चुनाव कार्यालय का उद्घाटन किया। देखिए मोकामा से विकास कुमार की ये रिपोर्ट।
मोकामा की इस तस्वीर को देखिए कि आज जेल में बंद अनंत सिंह के चुनाव प्रचार को गति देने के लिए मोकामा शहर में अनंत सिंह के चुनाव के लिए एक कार्यालय का उद्घाटन किया जा रहा है। इस कार्यालय के उद्घाटन करने अनंत सिंह की पत्नी नीलम सिंह खुद पहुंची थी और उनके साथ इस मौके पर अनंत सिंह के समर्थकों की भारी भीड़ मौजूद थी। अनंत सिंह के समर्थक कार्तिकेय सिंह,लुखो सिंह,मणि पहलवान, मुरारी सिंह, कांग्रेस नेता मीणा देवी की मौजूदगी में नीलम देवी ने हाथ जोड़कर अपने पति की जीत का आशीर्वाद मौजूदा लोगों से मांगा। इस मौके पर नीलम देवी ने कार्यकर्ताओं से संयम के साथ अनंत सिंह की लगातार पांचवीं जीत की पटकथा रचने की गुजारिश की। इस मौके पर विधायक समर्थकों ने छोटे सरकार की जीत के लिए जमकर नारेबाजी की। आपको बता दें कि अनंत सिंह अभी भी जेल में हैं और जेल से उन्होंने मोकामा सीट से चुनाव लड़ने के लिए आरजेडी के टिकट पर नॉमिनेशन किया है। इसी सीट से उनकी पत्नी ने भी निर्दलीय प्रत्याशी के तौर पर नॉमिनेशन किया है। अनंत सिंह जेल में रहकर यह चुनाव लड़ रहे हैं और उनके समर्थकों के लिए यह चुनाव अब प्रतिष्ठा का सवाल बना हुआ है, जबकि जेडीयू अनंत सिंह के खिलाफ मोकामा से राजीव लोचन को प्रत्याशी बनाया है और टक्कर इन्हीं दोनों में होने के कयास लगाए जा रहे हैं। khulasa के लिए श्रुति प्रिया के साथ मोकामा से विकास कुमार की रिपोर्ट।
हमारे साथ बने रहने के लिए हमारे चैनल khulasa media को कीजिए सब्सक्राइब और नीचे दिए गए बेल आइकन को ज़रूर दबाएं। फिलहाल के लिए दीजिए मुझे इजाज़त। नमस्कार।